ओम शांति। आज बाबा की 18 जनवरी 1984 की मुरली रिवाइज करेंगे। इसमें बाबा बताते हैं स्मृति दिवस पर, स्मृति दिवस का महत्व। तो इसमें बाबा ने 18 महत्व बताए हैं। आज मधुबन वाले बाप मधुबन में बच्चों से मिलने आए हैं। आज अमृत वेले से स्नेही बच्चों के स्नेह के गीत, समान बच्चों के मिलन मनाने के गीत, संपर्क में रहने वाले बच्चों के उमंग में आने के उत्साह भरे आवाज, बांधेली बच्चियों के स्नेह भरे मीठे उल्हने, कई बच्चों के स्नेह के पुष्प बाप दादा के पास पहुंचे। ना, जो जितने भी बाबा के बच्चे हैं सभी, है ना, अमृत वेले से ही बाबा कहते स्नेह के गीत गा रहे हैं। कोई मिलन मनाने के, कोई उमंग उत्साह के, और कोई बांधेली बच्चियां स्नेह भरे मीठे मीठे उल्हने भी देते हैं। तो ऐसे स्नेह के पुष्प बाप दादा के पास पहुंचे। देश विदेश के बच्चों के समर्थ संकल्पों की श्रेष्ठ प्रतिज्ञाएं सभी बाप दादा के पास समीप से पहुंची। बाप दादा सभी बच्चों के स्नेह के संकल्प और समर्थ संकल्पों का रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। तो बाबा का रिस्पॉन्ड पहला, सदा बाप दादा के स्नेही भव, है ना। जितने भी बच्चे हैं, चाहे स्नेह के पुष्प थे, चाहे उल्हनों के थे, चाहे प्रतिज्ञाओं के हैं, जो भी बाबा को उस दिन संकल्प बाबा के पास पहुंचे तो उसका बाबा रिस्पॉन्ड करता कि एक तो सदा बाप दादा के स्नेही भव। तो बाबा जो रिस्पॉन्ड कर रहे हैं वो भी वरदान के रूप में कर रहे हैं। तो बाबा का वरदान मिला तो उसके बाद सिर्फ हमको उस वरदान को समय पर यूज करना है। तो सदा बाप दादा के स्नेही भव, सदा समर्थ समान भव, सदा उमंग उत्साह से समीप भव, लगन की अगन द्वारा बंधन मुक्त स्वतंत्र आत्मा भव। ना, कई बांधेली बच्चियां भी हैं जिन्होंने बाबा को उलहने भी दिए, स्नेह भरे उलहने, मीठे उलहने। बंधन में होती है आत्मा तो उसको ये उलहना आता है।
तो बाबा ने उनको भी वरदान दिया कि लगन की अगन द्वारा, बाबा के समान बनने की लगन हो, बाबा को याद करने की लगन, और लगन अगन का रूप ले ले। बाबा हमेशा कहते हैं ना, पहली लगन, फिर मगन और फिर वो अगन का रूप ले लेती है। तो लगन की अगन द्वारा बंधन मुक्त स्वतंत्र आत्मा भव। बच्चों के बंधन मुक्त होने के दिन आए की आए। बच्चों के स्नेह के दिल के आवाज कुंभकर्ण आत्माओं को अवश्य जगाएंगे। यही बंधन में डालने वाले स्वयं प्रभु स्नेह के बंधन में बंध जाएंगे। है ना, जो बांधेली हैं उनको बाबा कहते हैं कि जो आज बंधन डालने वाले हैं, कल वो प्रभु स्नेह के बंधन में बंध जाएंगे। आज आपको बंधन डालते ना, बाबा के घर आने के लिए रोकते, धारणाओं के लिए बंधन डालते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं कि आपके जो, आपका जो स्नेह है वो स्नेह क्या करेगा, उन आत्माओं को जगाएगा, कुंभकर्णों को भी जगाएगा। और ये बंधन डालने वाले ये स्वयं प्रभु स्नेह के बंधन में बंध जाएंगे। लेकिन सिर्फ बाबा कहते क्या चाहिए, आपकी जो लगन है वो जब अगन का रूप ले ले और ना स्नेह आपका, दिल की आवाज उन तक पहुंचेगी ना। तो बाबा के जो महावाक्य होते हैं उनमें आज्ञा प्रतिज्ञा समाई होती है ना। तो बाबा भी पूरा करेंगे अपनी प्रतिज्ञाओं को, लेकिन उसके साथ साथ हमें बाबा की आज्ञाओं को भी जरूर पहले पालन करना है। फिर जो बाबा प्रतिज्ञा कर रहे हैं, बाबा जो कह रहे हैं कि वह स्नेह के बंधन में बन जाएंगे, तो आपको भी बंधन मुक्त करेंगे। तो बाप दादा विशेष बंधन वाली बच्चियों को शुभ दिन आने की दिल का आथत दे रहे हैं। सिर्फ जो बांधेलियां हैं वह हिम्मत ना हारे, क्योंकि आज के विशेष दिन पर स्नेह के मोती बाप दादा के पास पहुंचते हैं। यही स्नेह के मोती श्रेष्ठ हीरा बना देते हैं। तो ये आज के दिन का दूसरा महत्व कि जो स्नेह के मोती हैं वो हीरा बना देते हैं। तीसरा बाबा कहते हैं आज का, आज के दिन का महत्व, आज का दिन समर्थ दिन है ना, स्मृति दिवस सो समर्थ दिवस है। चौथा, आज का दिन समान बच्चों को तत्वम के वरदान का दिन है ना। जैसे बाबा व्यक्त हुए, ऐसे बाबा कहते हैं आप भी तत्वम, वो वरदान का दिन है। बाबा आज वर, आज के दिन ना वरदान हम बच्चों पर लुटाते हैं। पांचवा, आज के दिन बाप दादा शक्ति सेना को सर्वशक्तियां विल करते हैं, विल पावर देते हैं, विल की पावर देते, ये पांचवा। और छठा, छठा आज के दिन का महत्व, आज का दिन बाप का बैकबोन बन बच्चों को विश्व के मैदान में आगे रखने का दिन है। माना बाप क्या बने? बैकबोन, अर्थात बाबा अव्यक्त हुए, बाबा ऊपर वतन में अव्यक्त हो गए और बच्चों को आगे किया और खुद बैकबोन बन गए। माना पीठ बाबा सपोर्ट पूरा हमको कर रहे हैं, सहयोग दे रहे हैं, शक्ति दे रहे हैं, लेकिन मैदान में बाबा ने किनको रखा विश्व के आगे? बच्चों को। तो बाप अननोन है और बच्चे वेल नोन है। जैसे भी देखो कि अभी शिव बाबा भी प्रत्यक्ष नहीं हुआ है ना, ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां प्रत्यक्ष हैं, तो वो अननोन और बच्चे वेल नोन हैं। सातवां, आज का दिन ब्रह्मा बाप के कर्मातीत होने का दिन है। ना 18 जनवरी को बाबा अपनी संपूर्ण स्थिति को, माना हर तरह से कहें बाबा कर्मातीत हुआ इस साकार वतन से, और सब जिम्मेवारी जैसे पिछली मुरली में भी पढ़ा बच्चों को देके और खुद जो है अव्यक्त हुए। तो आज का दिन ब्रह्मा बाप के कर्मातीत होने का दिन है। माना जो शिव बाबा इतने समय से जो पढ़ाई पढ़ा रहे थे, 33 साल के बाद ना सबसे पहले पहले कर्मातीत हुए ब्रह्मा बाबा, जो समान बने। तो वो दिन है 18 जनवरी, ब्रह्मा बाप के कर्मातीत होने का, खुशी का भी दिन है। और आठवां पॉइंट है, तीव्र गति से विश्व कल्याण, विश्व परिक्रमा का कार्य आरंभ होने का दिन है। नौवां पॉइंट है, आज का दिन बच्चों के दर्पण द्वारा बाप दादा के प्रख्यात होने का दिन है। क्योंकि बाबा तो अव्यक्त हुआ, तो अब बाबा कहते कि बच्चों के द्वारा बाप दादा के प्रख्यात होने का दिन है। और दसवां पॉइंट, जगत के बच्चों को जगत पिता का परिचय देने का दिन है ना। इसलिए 18 जनवरी का दिन होता है तो कोशिश रहती है कि जो भी नए भाई बहन हैं ना, उन सबको हम बाबा का परिचय दें, ब्रह्मा बाबा का परिचय दें। तो जीवन कहानी सुनाते हैं, ऐसे पब्लिक प्रोग्राम रखते हैं ताकि सबको जो है हम बाबा का परिचय दे सकें। तो जगत के बच्चों को जगत पिता का परिचय देने का दिन है। ग्यारहवां पॉइंट है, सर्व बच्चों को अपनी स्थिति ज्ञान स्तंभ, शक्ति स्तंभ अर्थात स्तंभ के समान अचल अडोल बनाने की प्रेरणा देने का दिन है। माना ये आज का दिन बाबा क्या चाहता है, बच्चे अपनी अवस्था कैसे बनाएं? एक स्तंभ, पिलर के समान, मजबूत, जिसे कोई हिला ना सके। ऐसी बाबा कहते हैं आप अपनी अवस्था बनाएं अचल अडोल, और फिर दूसरों को भी प्रेरणा दें कि हम भी अपनी अवस्था को, जैसे ब्रह्मा बाबा प्रेरणा दिया, अपनी अवस्था अचल अडोल बनाई। चाहे कोई बच्चा गाली दे रहा है, चाहे कोई बच्चा महिमा कर रहा है, चाहे कोई झूठ बोलते हैं ब्रह्मा बाबा के लिए, लेकिन बाबा की अवस्था अचल अडोल। चाहे यज्ञ में बैगरी पार्ट आ गया तो भी बाबा की अवस्था अचल अडोल, क्योंकि बाबा को निश्चय था ना, शिव बाबा पर निश्चय था कि जिसकी सेवा में लगे हैं वो हमारा ख्याल रखेंगे। तो इसलिए बाबा की अवस्था हर परिस्थिति में अचल अडोल। ज्ञान का भी बाबा के पास बल था और योग का भी बल था, निश्चय का भी बल था, इसलिए बाबा अचल अडोल थे हर परिस्थिति में, है तो भी, नहीं है तो भी। तो बाबा की स्थिति बहुत अचल अडोल। तो ऐसे बाबा कहते हैं आज के दिन आपको भी ये प्रेरणा औरों को देनी है, अपनी स्थिति से, अपनी स्थिति को ऐसा ना अचल अडोल बनाना है। तो हर बच्चा बाप का यादगार शांति स्तंभ है। यह तो स्थूल शांति स्तंभ बना है ना, मधुबन में जो बना है शांति स्तंभ, उसमें भी चार पिलर हैं, ज्ञान का, शांति का, शक्ति का, पवित्रता का, ये चार पिलर दिखाए हैं। तो ये तो बाबा कहते स्थूल है, परंतु बाप की याद में रहने वाले याद का स्तंभ आप चैतन्य सभी बच्चे हो, माना ऐसे अचल अडोल बाबा के हम स्तंभ बच्चे, जिनको बाबा कह रहे हैं आप याद का स्तंभ हो। बाप दादा सभी चैतन्य स्तंभ बच्चों की परिक्रमा लगाते हैं। जैसे आज शांति स्तंभ पर खड़े होते हो ना, उसकी भी हम परिक्रमा लगाते हैं। ऐसे बाबा भी हम बच्चों के, चाहे हम सेंटर पर हैं, चाहे घर गृहस्थ में रहते हैं, चाहे मधुबन में हैं, कहीं भी हैं, तो बाप दादा भी परिक्रमा लगाते हैं। तो बाप दादा आप सभी याद में रहने वाले स्तंभ के आगे खड़े होते हैं। जैसे हम खड़े होते हैं शांति स्तंभ पे, ऐसे बाप दादा भी किनके सम्मुख खड़े होते हैं? जो याद में रहने वाले हैं। बाबा की याद में रहने वाले स्तंभ माना अचल अडोल, उनके आगे बाबा खड़े होते हैं। और बारहवीं पॉइंट है, आप आज के दिन विशेष बाप के कमरे में जाते हो तो बाप दादा भी हर बच्चे के दिल के कमरे में बच्चों से दिल की बातें करते हैं। देखो अब ये कनेक्शन सारा सूक्ष्म है। अनुभव भी किसको होगा? जो दिल से करे, सच्चे दिल से जो करेगा उसको ही ये अनुभव होंगे। जैसे अब बाबा ने कहा आप शांति स्तंभ के आगे जाते हो तो बाबा किन बच्चों के सम्मुख होते हैं, है ना? जो याद में स्तंभ के समान है, जिनकी याद शक्तिशाली है, पावरफुल, अगन का रूप ले चुकी है, तो उनको अनुभव होगा कि जैसे बाबा हमारे सम्मुख है। ऐसे बाबा ने कहा कमरे में जाते हो, सी ऐसे चले गए साधारण रीति से कमरे में जाके आ गए, नहीं। लेकिन अगर आप बाबा के कमरे में जाते हो और बाबा से दिल की बातें करते हो तो बाबा भी क्या करता है, हर बच्चे के दिल के कमरे में बच्चों से दिल की बातें करते हैं, है ना? वो आपको अनुभव होगा। और बाबा कहते फिर जाते हो झोपड़ी में, तो झोपड़ी है दिलवर और दिलरुबा की यादगार। दिलरुबा बच्चों से दिलवर बाप विशेष मिलन मनाते हैं। तो बाप दादा भी, है ना, सभी दिलरुबा बच्चों के भिन्न भिन्न साज सुनते रहते हैं झोपड़ी में। हम्म, झोपड़ी में जाते हैं तो हम्म, बाबा दिल के साज सुनते हैं। अब कोई स्नेह की ताल से साज बजाते हैं, हम्म, जो भी मनी मन बाबा से बातें करते हैं तो उसमें कईयों की स्नेह होता है, और कोई शक्ति की ताल से बातें करते हैं, कोई आनंद, कोई प्रेम की ताल से। तो भिन्न भिन्न ताल के साज सुनते रहते हैं। मन के जो हमारे भाव होते हैं ना, वो बाबा तक पहुंचते हैं ना। मन का हमारा भाव, जो भी हम बात बाबा के सम्मुख रखते हैं, बाबा से करते हैं, तो उसमें हमारे मन का भाव क्या है ना, तो वो बाबा देखता है। कोई स्नेह के भाव से करता है, कोई आनंद का है, कोई में शक्ति है। ऐसे बाबा ने कहा ना, जैसे कोई उल्हने दे रहे हैं, मीठे उल्हने, तो वो बाबा देखता है। तो वो बाबा कहता है कि भिन्न भिन्न ताल के साज सुनते रहते हैं। बाप दादा भी आप सभी के साथ साथ चक्र लगाते रहते हैं। जैसे आप शांति स्तंभ गए, बाबा के रूम में गए ना, झोपड़ी में गए, तो बाबा कहते बाप दादा भी आपके साथ चक्र लगाते हैं, बाबा भी आपके सम्मुख और आपके साथ साथ हैं। तो आज के दिन का विशेष महत्व समझा, कितना बाबा ने वरदान भी देता है बाबा ना। आप जो बाबा को स्नेह दे रहे हैं उसका रिटर्न भी दे रहा है, आपके दिल रूपी कमरे में आके आपसे बातें भी कर रहे हैं, रो रेहान भी कर रहे हैं ना। कितना बाबा कहते हैं आज के दिन बाबा समान भव का वरदान दिया।
ना। कि तो ये बाबा कहते हैं आज के दिन का विशेष महत्व, ब्रह्मा बाबा ना कर्मातीत अवस्था को प्राप्त किया, हमारी बैकबोन बना, हम बच्चों को आगे किया। तो कितना बाबा कहते हैं, और समर्थी दिवस सबसे स्मृति सो ना, सारा दिन बाबा की स्मृति रहती है तो सामर्थी भी आती है, तो सामर्थी दिवस भी है। तो ये बाबा कहते हैं विशेष आज के दिन का महत्व समझा। फिर चौदहवां पॉइंट है, आज का दिन सिर्फ स्मृति का दिन नहीं, लेकिन स्मृति सो सामर्थ्य दिवस भी है। फिर पंद्रहवां पॉइंट है, आज का दिन वियोग व वैराग्य का दिन नहीं है। माना ऐसा कोई हमको कि बाबा चला गया, बाबा छोड़ के चला गया, कोई हम ऐसे वियोगी नहीं हो गए ना, हमको कोई ऐसा ना वैराग आ गया, जैसे दुनिया में भी होता है कोई शरीर छोड़ देते हैं तो बहुत वैराग आ जाता है, वैरागी हो जाते हैं। लेकिन हमको पता है कि बाबा, जैसे बाबा भी मुरलियों में बताते हैं कि मैंने सिर्फ कमरा चेंज किया है, या बाबा ने अपनी एक संपूर्ण स्थिति को, एक संपूर्ण अवस्था को प्राप्त किया है। तो इसलिए बाबा कहते हैं आज का दिन हमारा ऐसा नहीं है वियोग का या वैराग्य का, लेकिन सेवा की जिम्मेवारी के ताजपोशी का दिन है ना। बाबा सारी साकार की जिम्मेवारियां दे के गया, बल निमित्त दादियां बनी और बाकी सब उनके सहयोगी राइट हैंड बने। तो जिम्मेवारी का बाबा ताज दिया। तो ये दिन आज का। सोलहवां पॉइंट है, समर्थी के स्मृति के तिलक का दिन है ना। ताजपोशी भी होती है, तिलक भी होता है। तो ये बाबा कहते हैं आज के दिन का महत्व है। सत्रहवां पॉइंट है, आगे बच्चे पीछे बाप, इसी संकल्प को साकार होने का दिन है। और अठारहवां पॉइंट ना, अठारह जनवरी, और बाबा ने देखो अठारह जनवरी के दिन के अठारह महत्व बताए आज के दिन का। तो आज के दिन ब्रह्मा बाप विशेष डबल विदेशी बच्चों को बाप के संकल्प और आह्वान को साकार रूप देने वाले स्नेही बच्चों को देख हर्षित हो रहे हैं। कैसे स्नेह द्वारा बाप के सम्मुख पहुंच गए हैं। ब्रह्मा बाप के आह्वान के प्रत्यक्ष फलस्वरूप, है ना, जैसे आपने सुना होगा कि बाबा माना बाबा के अव्यक्त होने के बाद विदेश में सेवाएं शुरू हुई, तो अव्यक्त रचना है। लेकिन जब बाबा साकार में थे तो भी बाबा सकाश देते थे ना, सूक्ष्म बाबा विदेश की आत्माओं की सेवा करते थे। तो वो बाबा कह रहे कि कैसे बाबा उस समय बच्चों का आह्वान करते थे और उसका प्रत्यक्ष फल आज जैसे दिखता है। तो 70 के बाद विदेश में सेवाएं शुरू हुई, तो ब्रह्मा बाप के आह्वान के प्रत्यक्ष फल स्वरूप हो। ऐसे सर्व शक्तियों के रस भरे श्रेष्ठ फलों को देख ब्रह्मा बाप बच्चों को विशेष बधाई और वरदान दे रहे हैं। शक्तियों का रस बाबा कहते सब में, सब देश विदेश की आत्माओं में बाबा ने कैसे जो है शक्तियों का रस भरा, वो बाबा फल देख करके बच्चों को बधाई और वरदान दे रहे हैं। सदा सहज विधि द्वारा वृद्धि को पाते रहो। जैसे बच्चे हर कदम में बाप की कमाल है यही गीत गाते हैं, ऐसे बाप दादा भी यही कहते हैं कि बच्चों की कमाल है। दूर देशी, दूर के धर्म वाले होते भी कितने समीप हो गए, है ना। जो विदेशी हैं उनका तो धर्म भी दूसरा, कल्चर ही सब फर्क है, उनकी तो रहन सहन खान पान सब बिल्कुल अलग। लेकिन बाबा का बनने के बाद बाबा कहते कितने समीप हो गए। उन बच्चों ने भी कितनी कमाल करी जो अपना रहन सहन खान पान सब में परिवर्तन लाया। तो बाप की कमाल है, बच्चे कहते बाप की कमाल कि हमें इतना अपना बनाया, परिवर्तन किया। बच्चे के बाप कहते बच्चों की कमाल कि कितने समीप हो गए। और बाबा कहते देखो समीप आबू में रहने वाले दूर हो गए। वो दिए तले हमेशा कहते अंधेरा ही होता है। सागर के तट पर रहने वाले प्यासे रह गए, लेकिन डबल विदेशी बच्चे औरों की भी प्यास बुझाने वाले ज्ञान गंगाएं बन गए ना। तो बाबा कहते देखो कितनी कमाल है बच्चों की, जो आबू में है, नजदीक हैं, वो प्यासे हैं, और डबल विदेशी इतनी दूर दूर से आने वाले, इतना लंबा सफर तय करके आते हैं। और वो बाबा कहते देखो कैसे ज्ञान गंगाएं बन गए, औरों की भी प्यास बुझाने वाले बन गए। तो कमाल है ना बच्चों की।
इसलिए ऐसे खुशनसीब बच्चों पर बाप दादा सदा खुश है। आप सभी भी डबल खुश होना, बाबा डबल विदेशी बच्चों को कहते हैं। अच्छा, ऐसे सदा समान बनने के श्रेष्ठ संकल्पधारी, सभी का यही श्रेष्ठ संकल्प है आज के दिन कि हम सदा बाप समान बने। तो ऐसे बाबा कहते हैं समान बनने के श्रेष्ठ संकल्पधारी, सर्व शक्तियों के विल द्वारा विल पावर में रहने वाले, सदा दिलवर के दिल रुबा बन भिन्न भिन्न साज सुनाने वाले, सदा स्तंभ के समान अचल अडोल रहने वाले, सदा सहज विधि द्वारा वृद्धि को पाए, वृद्धि को प्राप्त कराने वाले, सदा मधुर मिलन बनाने वाले, देश विदेश के सर्व प्रकार के वैरायटी बच्चों को पुष्प वर्षा सहित, अब देखो कौन आपके ऊपर पुष्पों की वर्षा करते हैं, तो पुष्प वर्षा सहित बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो सुना आज के दिन का, 18 जनवरी के दिन का महत्व बाबा ने बताया। लास्ट में आपने सार में भी सुना कि कितना आज के दिन का महत्व है। सबसे अच्छी बात तो देखो बाबा ने कैसे है ना पुष्प वर्षा सहित हमको याद प्यार और नमस्ते दिया। सभी सभी प्रकार के वैरायटी बच्चों को, चाहे वो देश के विदेश के, है ना, जो भी बाबा के स्नेही सहयोगी बांधेले, सभी को बाबा ने इमर्ज किया और सब पर पुष्प वर्षा करी और फिर उन सबको याद प्यार और नमस्ते दिया। ओम शांति।